हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABP live app.
बात उत्तर प्रदेश के Varanasi की। कोरोना ने रास्ते बंद किए तो कोरोना के सहारे ही नए सफर की शुरुआत भी हुई। यह खबर कोरोना की निराशा मिटाएगी, कुछ करने की प्रेरणा देगी।
मशीनों पर तेजी से दौड़ते हाथ कोरोना से बचाव के लिए PPE Kit बना रहे कारीगरों के हैं। कोरोना काल में व्यापार पर मंदी छाई तो Varanasi के पटिया के रहने वाले गोविंद अग्रवाल को अपना पुश्तैनी साड़ी का कारोबार बंद करना पड़ा, जिसके बाद गोविंद ने PPE Kit बनाने का काम शुरू किया।
लॉकडाउन के बाद में जब वो पूरा व्यापार हम लोग का बंद सा हो गया है, अब लग भी नहीं रहा था कि 2, 4, 6 महीने अभी इस व्यापार के अंदर किसी भी तरह का कोई इस और सूट का काम, जिसकी वजह से हम लोगों को मजबूरन दूसरी तरफ पलायन करना पड़ा। जो एक अच्छा काम है, एक देश की सेवा का भी काम हो रहा है। जो हमारे कोरोना वॉरियर्स हैं जो फ्रंट में आके आज हम लोग की जान बचा रहे हैं, तो सोच रहे हैं उनके लिए कुछ थोड़ा सा हम लोग भी सहयोग कर सकें।
गोविंद ने इस काम के लिए कोरोना में बेरोजगार हुए कारीगरों को इकट्ठा किया और DRDO की मंजूरी के साथ PPE Kit का काम शुरू किया।
इसके पहले हम लोग सिलाई करते थे अपने गांव में, राजा तालाब के क्षेत्र में। अभी लॉकडाउन से पहले सब दुकानें बंद हो गई, टेलर का काम नहीं था तो हम लोग पहले से बैठे थे। अभी इधर मालूम पड़ा है पटिया के एरिया में कंपनी खुला है, मालूम पड़ा है तो हम लोग आए इधर और हम लोग इधर काम कर रहे हैं।
सिलाई काम करते थे, काम बंद होने की वजह से बैठे हुए थे। यहाँ पता चला कि किट का काम चालू हुआ है तो हम चले आए यहाँ। अब यहाँ काम सीख करके बना रहे हैं और दिन भर में 15 से 20 पीस बनता है।
कारखाने में 20 से 25 कारीगर काम करते हैं। एक कारीगर हर दिन में 15 से 20 किट तैयार करता है। हर महीने में करीब 8 से 10 हजार PPE Kit बनाए जाते हैं। एक किट की कीमत 500 रुपए है। गोविंद की फैक्ट्री पूर्वांचल में PPE Kit बनाने वाली इकलौती फैक्ट्री है। इस कारोबार के साथ गोविंद ने न सिर्फ खुद की बल्कि उन कारीगरों की भी मदद की जिन्हें कोरोना ने बेरोजगार बना दिया था।